हेलो फ्रेंड्स, मैं फरीदा, आप देख रहे हैं samaj ki khabrein Hindi TV news. आइए देखते हैं आज की बड़ी खबरें।
हेलो फ्रेंड्स, मैं फरीदा, आप देख रहे हैं samaj ki khabrein Hindi TV news. Hit and run के नए कानून के खिलाफ ड्राइवर की हड़ताल। केंद्र सरकार द्वारा लाए गए हिट एंड रन कानून के विरोध में पूरे देश में ट्रक चालकों ने चक्का जाम कर दिया। उनका कहना है कि ये कानून गलत है और उसे वापस लेना चाहिए। इस मांग को लेकर मुंबई, इंदौर से लेकर दिल्ली, हरियाणा, यूपी समेत कई जगहों पर ट्रक चालकों ने अपने अपने ट्रक सड़कों पर खड़ा कर जाम लगा दिया। दरअसल केंद्र सरकार ने अपराध को लेकर नया कानून बनाया है, जिसके तहत अगर कोई ट्रक चालक किसी को कुचलकर भाग जाता है तो उसे 10 साल की जेल होगी। इसके अलावा 7 लाख रुपया जुर्माना भी देना होगा। पहले इस मामले में कुछ ही दिनों में आरोपी ड्राइवर को जमानत मिल जाती थी और वो पुलिस थाने से ही बाहर आ जाता था। हालांकि इस कानून के तहत भी दो साल की सज़ा का प्रावधान था। सरकार के इस फैसले के बाद ट्रक चालकों में भारी आक्रोश है। उनका कहना है कि ये सरासर गलत है, सरकार को ये कानून वापस लेना होगा। सरकार के इस नए फैसले को लेकर कई जगहों पर लोगों को भी कई दिक्कतों का सामना करना पड़ा। कई जगहों के पेट्रोल पंप पर भी हड़कंप मचा हुआ था। जिस तरह से आप देख रहे होंगे हमारी स्क्रीन पर आपको ये पेट्रोल पंप दिख रहा होगा। ये पेट्रोल पंप मुंबई से मलाड वेस्ट मारवे रोड के पेट्रोल पंप है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये पेट्रोल पंप पर पेट्रोल ही नहीं है। दूसरी तरफ आप देख सकते हैं कि ये तस्वीर कांदिवली चारकोप नाके की है, जहाँ पर आप देख रहे होंगे कि कितनी लंबी लाइन में लोग खड़े हैं पेट्रोल लेने के लिए। तो वहीं आप तीसरी तरफ भी देख रहे होंगे कि कितनी भीड़ में जमा होकर पेट्रोल के लिए वहाँ पर लोग खड़े हैं। ये ये तस्वीर आपको नज़र आ रही है, ये भी तस्वीर कांदिवली गणेश नगर की है। जिस तरह से आप देख रहे हैं कि लोग कई दिक्कतों का सामना कर रहे हैं, आप देख पा रहे हैं कि कितनी लंबी लाइन, बताइए चारकोप से लेकर ये लाइन सोनापुर बस स्टॉप पर जाकर ख़त्म होती है, जो सोनापुर कब्रिस्तान के सामने बस स्टॉप है, उनका नाम है बस स्टॉप का। ये वहाँ पर उसकी लाइन जाकर ख़त्म हो रही है। आप देख सकते हैं कि कितनी लंबी लाइन में लोग खड़े हैं पेट्रोल लेने के लिए। और दूसरी तस्वीर में आप देख सकते हैं कि कितनी भीड़ है वहाँ पर, कितने लोग जमा हैं सिर्फ पेट्रोल को डीजल के लिए खड़े हैं। आप तीसरी तरफ देख सकते हैं कि वहीं पेट्रोल पंप ही बंद है पेट्रोल ना होने की वजह से। तो आप देख सकते हैं कि लोग कितना दिक्कतों का सामना कर रहे हैं। हम दूसरी तरफ आपको दिखाते हैं कि एक नई बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है। एबीपी और आज तक के रिपोर्ट के मुताबिक हम आपको बता रहे हैं, एक बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है।
केंद्र सरकार के साथ बातचीत के बाद ट्रांसपोर्ट ने बड़ा फैसला लिया है। जी हाँ, ट्रांसपोर्ट ने बड़ा फैसला लिया है। देश में चल रहे ट्रक ड्राइवरों की हड़ताल खत्म होगी। ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के अध्यक्ष ने कहा कि सरकार ने हमें आश्वासन दिया है कि हिट एंड रन कानून फिलहाल लागू नहीं होगा। जी हाँ, अब लोगों को, ट्रक ड्राइवरों को राहत मिलेगी क्योंकि हिट एंड रन कानून फिलहाल लागू नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों।
क्या आपका एनजीओ है और काम करने के लिए डोनेशन चाहिए, लेकिन 12 एटीजी सर्टिफिकेट नहीं होने की वजह से डोनेशन नहीं मिल पा रहा है? तो आप आरटीआई एसके के एजेंसी से संपर्क करें। आरटीआई एसके के एजेंसी से संपर्क करके 12 एटीजी सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं। उठाए फ़ोन और लगाएं call nine seven six nine zero two five four double one.